जैसा आप सभी जानते हैं कि आज 28 अक्टूबर 2017 है और अभी SSC का MTS का एक्जामनेशन चर रहा है तो कुछ विद्यार्थियों ने GK का कॉस्चन भेजा है GK का में इस टाइप का कॉस्चन बताया गिया उसी कॉस्चन को आपके साथ हम डिसकस करना चाहते हैं तो उससे पहले हमारे डिजिटल्स क्लास में स्वागत करते हैं Welcome to our डिजिटल्स क्लास और इस विडियो के साथ बने रही है गा और देखते हैं कि आज जो MTS का एक्जामनेशन हुआ उसमें किस टाइप का कॉस्चन को पुछा गिया था तो चलिए देखते हैं कि पहला कॉस्चन क्या रखा गिया था तो आपके स्क्रीन पर बहुत जल्द आ रहा है तो ध्यान से देखिए आपके स्क्रीन पर पहला कॉस्चन आ चुका है लिखाओ था जनता की गुफावों का निर्मान किसने करवाय था एसन हो एंसर होगा गुप्त सासकों ने भुंदू का किला किसने बनमाय था एंसर होगा राजा नगर सीन ने बीस में कौन सा देश पूरे महादिप पर फेला है एंसर होगा अस्टेलिया अंतराइष्ट बोधिक संपदा अधिकार सुचकांक में भारत का स्थान है से तिस्वा परधान मंत्री थसल बीमा योजना को मंजूरी दी गए थी यानि कि कब मंजूरी दी गए थी इसका एंसर होगा तेरो जन्वरी दो हजार सोड़ों को पांसो और हजार के नोट अमाय निगोसी थुए यानि कि बंद कर दिये गिए वो तारिक कुन सा था इसका एंसर होगा आठ नॉमबर पिर्थिवी के नजदीक वाई मंडल की सबसे निशली परत है क्या है एंसर होगा छो मंडल मोरिया गीत संबंदी थे किस से मोरिया जो गीत थे वो किस से संबंदी थे एंसर होगा बालिकाओं से आई हॉप यह वीडियो आपको कैसा लगा में भी यह वीडियो में में भी कुछ एंसर साइद रोंग हो सकता है मेरा उसके लिए हम सौरी बोर रहे हैं क्योंकि अभी जो कंपेडिशन जो है ओनलाइन होने के कारण कॉस्चन मिल पाना बहुत मुस्किल होता है तो में भी एकात कॉस्चन हो सकता है रों हो जाए बट हम जितना ज्यादा से ज्यादा कोसिस करते हैं कि हम सही करेक्ट एंसर आपके पास पहुचाई इन्फर्मेसन यदि हमें या कोई सुझाब देना चाहते हैं या किसी परगार कि आपके पास कोई कॉस्चन हो MTS से रिलेटेड तो हमारे कमेंट बॉक्स पर जरूर टाइप करके बताएं और यदि वीडियो का अच्छा लगा तो एक छोटी से लाइक बटम को जरूर दे दें इससे मेरे उत्साहिक बढ़ता और ज़्यादा वीडियो बनाने के लिए मन करता है उससे और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेर करें ताकि उनको भी पता चले कि MTS में किस टैप का कॉशन पुछा जा रहा है और हमारे चैनल पर यदि आप नए होंगे तो एक बस सब्सक्राइब का बटम का लाल करर का सब्सक्राइब का बटम होता है उसको दबाब दें और उसके बगल में एक वेल का घंटी होता है उसको घंटी को बजा दें ताकि जब कभी भी मेरा विडियो आये तो आपके पास पहुंच जाएगा क्योंकि हमारे पास जो है part 1, part 2, part 3 आएगा इसके बात का बाद क्योंकि एक ही साथ अगर question आ भी जाएगा मेरे पाद तो हम एक ही साथ नहीं बना पाएंगे क्योंकि विडियो बहुत लंबा होते चलता है क्योंकि discussion भी करना पड़ता सिर्फको अशनी स्वाल्म नहीं करना पड़ता है discussion करना पड़ता है online में एही होता है न कि discussion करना पड़ता है तो I hope यह विडियो आपको बहुत अच्छा लगा Thanks for watching our video खुश रहिए जय हिंद